नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं news eighteen Madhya Pradesh Chhattisgarh. मैं हूं अपर्णा मौजम। वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का। आज बात दो हज़ार चौबीस के रण की करेंगे। चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है। देश में पिछली बार की ही तरह इस बार भी सात चरणों में वोट डाले जाएंगे। उधर लोकसभा के महारण के लिए मध्य प्रदेश में चार चरणों में वोटिंग होगी।
In seven pages, come on the day of voting, छुट्टी मनाने ना जाएं।
चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही मध्य प्रदेश में अब घमासान बढ़ने वाला है। Bjp और congress में पहले से ही सियासी बयानबाजी जारी है। अब चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही जमीन पर राजनीतिक दल प्रचार करते हुए नजर आएंगे। मध्य प्रदेश में चार चरणों में चुनाव होना है। पहले फेज के लिए उन्नीस अप्रैल को वोट डाले जाएंगे। उसके बाद छब्बीस अप्रैल, सात मई और तेरह मई को चौथे चरण की वोटिंग होगी। एक तरफ Bjp का चुनावी रथ है, जहां दिग्गज नेताओं की भरमार है। युवा और दिग्गज नेताओं में तालमेल के साथ Bjp चुनावी मैदान में उतर चुकी है। उधर congress के रथ में युवा सवार है, लेकिन बड़े नेताओं का अनुभव फिलहाल नजर नहीं आ रहा। पिछले कुछ दिनों से congress में नेताओं के इस्तीफे का दौर भी जारी है। चुनाव में congress का संगठन उतना प्रभावी नजर नहीं आ रहा। ऐसे में सवाल उठता है, आखिर Bjp के सामने कैसे congress टिकेगी? सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने मध्य प्रदेश में बड़ी जीत का दावा किया है, तो उधर congress का कहना है कि लोकसभा चुनाव में पार्टी का परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा।
अच्छे कामों के भरोसे से मोदी जी फिर इस बार चार सौ पार, तीन सौ सत्तर Bjp और साथ ही अलायंस के साथ मिलकर के हम चार सौ सीट जीतेंगे। और प्रदेश के जो आंकड़े आपके इलेक्ट्रॉनिक चैनलों पर आ रहे हैं, सर्वे एजेंसियां जो बता रही है कि अब की बार उनतीस की उनतीस सीट Bjp को मिल रही है।
तो ये congress की पूरी तैयारी है। अगर अब विधानसभा का चुनाव देखें तो congress का माहौल था और आठ में से नौ में से सात चैनल congress की जीत की बात कर रहे थे। उससे भी हमारी मंडलम, सेक्टर, ब्लॉक की सब तैयारियां हुई थी, वो तैयारियां बरकरार है।
तो कुल मिलाकर चुनाव को लेकर वादे भी हो रहे हैं, दावे भी किए जा रहे हैं। हर कोई अपनी अपनी जीत को लेकर ताल ठोक रहा है, लेकिन फैसला आपको करना है, यानी कि जनता को करना है। अब प्रदेश में जनता का क्या मूड है वो तो चार जून को ही साफ हो पाएगा। दावे और वादों की जंग भी इस बीच चलती रहेगी। लेकिन महाडिबेट के सवाल क्या है, आइए बड़ी स्क्रीन पर उन महाडिबेट के सवालों को देख लेते हैं। पहला सवाल है, तारीखों का ऐलान, bjp और congress कितनी तैयार? आइए अब देखते हैं दूसरा सवाल क्या है। वादों और दावों की जंग, किसमें कितना है दम? ताल तो हर कोई ठोक रहा है, लेकिन दम किसमें कितना है इस पर करेंगे बात। तीसरा सवाल क्या है देख लेते हैं। आ गया चुनाव, किसका दाव पड़ेगा भारी? हर कोई, देखिए सियासत जो ये बसात है इसमें चुनाव के मौसम में हर कोई अपने अपने दाव पेच आजमाता है, लेकिन किसका दाव पड़ेगा भारी इस पर भी आज हम बात करेंगे। तो महाडिबेट इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द रहेगी और महाडिबेट में आज कौन कौन जुड़ रहा है उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं, आपको टीवी स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहे होंगे। हमारे साथ जुड़ चुके हैं गुलरेज शेख, bjp प्रवक्ता हैं, स्वागत है आपका। वरिष्ठ पत्रकार दिनेश गुप्ता जी भी आपको दिखाई दे रहे होंगे, सर आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। congress का पक्ष रखने के लिए congress की प्रवक्ता congress के प्रवक्ता जितेंद्र मिश्रा जी, आपका भी स्वागत है। और साथ ही एस पी नेता जितेंद्र वर्मा जी भी आपको टीवी स्क्रीन पर नजर आ रहे होंगे, सर आपका भी स्वागत है। साथ ही आलोक वत्स जुड़ रहे हैं बतौर राजनीतिक विश्लेषक, आलोक जी आपका भी स्वागत है। लेकिन पहला सवाल आपसे गुलरेज जी, कितनी तैयार है bjp?
देखिए, ये तो लोकतंत्र का महापर्व है, इससे बड़ा पर्व लोकतंत्र में नहीं होता जब चुनाव होता है। और आज चुनाव की तारीखें आ गई है, हमारे उत्साह में कई गुना वृद्धि हुई है। जहां तक आप तैयारी की बात कर रहे हैं, दुनिया का सबसे बड़ा वैचारिक और राजनीतिक दल है हम। और जिस दिन से विधानसभा का चुनाव समाप्त हुआ था, जिस दिन परिणाम आए थे उसके दूसरे दिन से हम लग गए थे। हम पन्ना स्तर से लेकर लोकसभा स्तर तक के काम कर चुके हैं। हमारा दो दो बार ऑलमोस्ट सारा काम हो चुका है और अभी भी लगातार काम चल रहा है। मुझे पूरी उम्मीद है, विश्वास के साथ कह सकता हूं कि उनतीस में से उनतीस सीटें हम जीतेंगे।
हम्म
congress की झोली में अंडा आएगा, अंडा।
ठीक है। जितेंद्र मिश्रा जी, bjp का आत्मविश्वास भी आपने देख लिया, सुन भी लिया गुलरेज शेख को। आपकी तैयारी, congress पार्टी की तैयारी कितनी है, क्या कह रहा है आपका आत्मविश्वास?
देखिए, वो घड़ी आ गई जिसका हमें इंतजार था। भारतीय जनता पार्टी इस मुगालते में है, कहीं चार सौ की बात करती है, फिर होमवर्क करती है, फिर तीन सौ सत्तर पे आ जाती है। अभी उसे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं वो राम मंदिर वाला मामला चल रहा है, जबकि राम मंदिर निपट गया है। congress ने पन्ना प्रभारी बना लिए, पन्ना प्रभारी।
ये मंडल और सेक्टर तक congress नहीं है, अब congress मंडल पन्ना प्रभारी तक पहुंच गई है। निश्चित तौर पर संघर्ष करेंगे और ये चुनाव उन चुनावों से अलग है।
भाई साहब, प्रदेश कार्य समिति बनी है जीतू पटवारी की। अरे पन्ना प्रभारी की बात कर रहे हो आप?
आज नहीं गुलरेज जी, गुलरे गुलरेज जी ये गलतफहमी है आपकी।
मिश्रा जी, मिश्रा जी, जीतू पटवारी जी की प्रदेश कार्य समिति नहीं बन पाई है।
सुनिए, ये चुनाव वो चुनाव नहीं है दो हज़ार चौदह का और उन्नीस का, ये चौबीस का चुनाव है जहां पर आपके पास में कौन सा मुद्दा है
अरे सर सब बात सही है, लेकिन इतना झूठ मत बोलो कि हजम नहीं हो। आपकी प्रदेश, आपके प्रदेश के जो
नहीं, अभी तो
जिसे लेके आप जाएंगे।
पटवारी जी है, जीतू पटवारी की प्रदेश कार्य समिति नहीं बनी है।
चर्चा की हमने शुरुआत ही की है। पहले पहले सवाल पहले जवाब में ही आप
आप
निश्चित तौर पर मैं
लोग अगर लड़ेंगे
पन्ना प्रभारी की
बता रहा हूं,
तो बाकी
बात कर रहे हो,
मैं देखिए मेरा ये मैं मैं लड़
मेहमानों को शामिल नहीं कर पाऊंगी मैं। जरा एक तो
कितनी बात आए
नहीं रहा,
फोल्ड बैक की
हो,
देखिए
आवाज तेज कर दीजिए।
पन्ना प्रभारी की बात कर रहे हो।
मेरा लड़ने का स्वभाव नहीं है। मेरा ये कहना है कि इस चुनाव में सबसे ज्यादा मुद्दे हैं हमारे पास। ये चुनाव मुद्दों पर लड़ा जाएगा, ये कोई मंदिर का चुनाव नहीं है। इन्होंने कर्नाटक में प्रयास करके देख लिया, हनुमान जी को मंच पे लाके देख लिया, लेकिन वहां की जनता विकास पर अड़ी रही।
ठीक है, चार जून को भी मंगलवार है, मंगल किसका मंगल करेगा देखना होगा।
और दो हज़ार चौबीस का भी निश्चित तौर पर ये
ठीक है, यानी कि आप कह रहे हैं कि congress की तैयारी पूरी है।
बिल्कुल हम देखेंगे। और ये दो हज़ार चौबीस का चुनाव मुद्दों पर चुनाव होगा, विकास की बात की जाएगी, इधर उधर की बात न कर।
ठीक है, हम्म,
काफिला क्यों रुका ये बताना पड़ेगा आपको।
किसका काफिला रुका सर?
नहीं, congress का रुक गया, बताना पड़ेगा इनको।
इनका काफिला जो इनने लूटा है इस देश का,
congress का हमने ऐसा, हमने इतना
ठीक
वो
ज्यादा क्या काम
है,
बताना
कर दिया कि
देश का
पड़ेगा
लोग आज
काफिला रुका है।
आपको।
ठीक है
ये
पसंद नहीं करते, मंजूर नहीं
ठीक
चंदे का
करते
है ठीक है ठीक है, शुरुआत
धंधा, ये
बात कर रहा हूँ।
कर लेते हैं। पहले सबसे एक एक सवाल सर, सबसे एक एक सवाल ले लेते हैं।
चंदे का धंधा स्पष्ट होगा
जितेंद्र वर्मा जी, आपके गठबंधन के साथी भी यहाँ बहुत ही आत्मविश्वास से लबरेज नजर आ रहे हैं।
निश्चित तौर।
खजुराहो एक सीट मध्य प्रदेश में, कितनी तैयारी है आपकी?
देखिए, समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और मध्य प्रदेश में खजुराहो सीट लोकसभा के लड़ रही है। बाकी उत्तर प्रदेश में समाजवादी सड़सठ सीटों पर लड़ रही है और इंडिया गठबंधन पूरी अस्सी सीटों पर चुनाव लड़ रहा है। हमारी पूरी तैयारी लगातार चल रही है। दो साल से समाजवादी पार्टी का बूथ संगठन तैयार हो रहा था। हमारे बूथ सम्मेलन भी हो चुके हैं। सारे बूथ और सेक्टर स्तर के जितने सम्मेलन थे वो सब हो चुके हैं। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी उनकी समीक्षा भी कर चुके हैं।
कौन प्रत्याशी लेकिन कब तक अनाउंस करेंगे सर आप?
समाजवादी पार्टी आज भी हमारे छह प्रत्याशी मैडम घोषित हुए हैं, कल भी हमारे छह
नहीं नहीं, खजुराहो खजुराहो की बात कर रही हूँ सर मैं।
खजुराहो में भी जल्दी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में तो हमारे करीब चालीस के आसपास कैंडिडेट हम घोषित कर चुके हैं। लगातार इसी पर मंथन,
नहीं, अस्सी लोकसभा सीटें भी है ना यहाँ, तो एमपी में तो एक ही सीट है अभी आपके पास, तो इसीलिए बोल रही हूँ।
एक सीट है उस पर घोषित करेंगे, उस पर भी बातचीत चल रही है लगातार।
हम्म
माननीय राष्ट्रपति जी मध्य प्रदेश के नेताओं के संपर्क में है। सारी चीजें बिल्कुल सहमति वहां के कार्यकर्ताओं नेताओं की सारी बातचीत कंफर्म कंफर्मेशन होने के बाद वहां पर भी हम कैंडिडेट घोषित करेंगे। और कैंडिडेट घोषित करना बहुत बड़ी बात नहीं है। आज देश का चुनाव है और देश के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से हटाना है और देश की जनता दस साल से इनको झेल रही है।
दस साल से जिस तरीके से इन्होंने देश की जनता को परेशान किया है, जिस तरीके से बेरोजगारी लगातार देश में बढ़ी है, ये पूरा देश देख रहा है।
हम्म, ठीक है,
पैंतालीस से पचास साल बेरोजगारी देश में सबसे ज्यादा है, देश में महंगाई ज्यादा है, हर घर में एक बेरोजगार बैठा हुआ है मैडम, हर घर में एक बेरोजगार है। नौकरी ये दे नहीं रहे हैं, रोजगार दे नहीं रहे हैं, तो उससे नौजवान इनसे बहुत आजिज है। और देश में समझ लीजिए तेईस चौबीस करोड़ नौजवान ऐसा है जो अठारह से उनतीस वर्ष का है, और उसके बाद तीस से बयालीस वर्ष के नौजवान भी करीब तीस करोड़ की संख्या में है।
और बड़ी संख्या होने की है जो वोट डालने पहुंचेंगे इस बार।
तो पचास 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 करोड़ नौजवान नौकरी नहीं दिया, रोजगार नहीं दिया, धोखा दिया, वो लोग मोदी सरकार को सत्ता से हटाने जा रहे हैं मैडम।
ठीक है दिनेश गुप्ता जी, ठीक है सर, ठीक है दिनेश गुप्ता जी। सर जानना चाहूंगी मैं आपसे, समझना चाहूंगी क्योंकि तैयारियों को लेकर दावे तो हर कोई करता है, लेकिन अब क्योंकि चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, अब ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गई है इलेक्शंस की, तो किसकी तैयारियों में कितना दम आपको दिखाई दे रहा है? और जिन मुद्दों की हम बात करते हैं जो सीधा जन सरोकार से जुड़े हुए होते हैं, क्या वाकई जमीन पर अब उन मुद्दों को लेकर वो माहौल नजर आ रहा है या सिर्फ सियासी माहौल है?
अपर्णा, मुद्दों के अलावा भी बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है, चेहरा भी होता है और रणनीति भी होती है।
हम्म
तो आप देखिए, जो जो भी राजनीतिक दल सत्ता में होता है उसे कम से कम इलेक्शन का एजेंडा सेट करने का एक मौका मिलता है। तो कहीं ना कहीं आप देखिए कि भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसा एजेंडा सेट कर दिया है जो विपक्ष की स्ट्रेटजी को ही उसने पूरा वीक कर दिया। विपक्ष को समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या स्ट्रेटजी बनाए, क्योंकि आप देखिए ना, उन्होंने कैंडिडेट भी घोषित कर दिए हैं, उन्होंने अपने मुद्दे भी बता दिए। जो भी मुद्दे हैं जिनकी चर्चा होती है, जो वाकई जनता के मुद्दे होते हैं, जो हम सुनते हैं ना, अक्सर विपक्ष कहता है महंगाई है, बेरोजगारी है, इससे कोई कभी इनकार नहीं करता।
हम्म
लेकिन इस पर जो पब्लिक का जिस तरह से सपोर्ट मिलना चाहिए, यदि मुद्दा है, जनता परेशान है, तो जनता के मुद्दों को आप अटेंड करके उनके साथ सड़क पर क्यों नहीं आ रहे?
हम्म
जनता सड़क पर क्यों नहीं आ रही यदि नाराजगी है? उनका रिएक्शन जो है सत्ताधारी दल है उसकी उपलब्धियों पर क्यों है, इकोनॉमी की बात क्यों करती है, या जो धार्मिक मुद्दे हैं उन मुद्दों पर पहली बार ऐसा हो रहा है कि देश में जो है सरकार को लोग सपोर्ट कर रहे हैं। अन्यथा हमेशा ये होता था कि लोग कहते थे कि धार्मिक मुद्दे चुनाव में स्टैंड नहीं करते, लेकिन कर रहे हैं स्टैंड। बड़ा बड़ा मुद्दा हो गया है, देश का नैरेटिव चेंज हो गया है, देश की मानसिकता चेंज हो गई है। तो ये जो परंपरागत राजनीति विपक्ष करता रहा है वो अभी तक अपने आप को बदल नहीं पाया, इसलिए उसकी स्ट्रेटजी पुअर है। जब स्ट्रेटजी पुअर है तो आप इलेक्शन में आप कैसे माइलेज लेंगे, ये एक बड़ा सवाल है।
हम्म ठीक है आलोक वत्स जी, अब मैं आपके पास आना चाहूंगी। यहाँ पर ताल हर कोई ठोक रहा है और एक बड़ा जो हम चला चले की बेला देख रहे हैं, भले ही congress छोड़कर जाने वालों की लाइन लंबी हो, लेकिन छोड़कर तो bjp वाले भी आ रहे हैं अब, और congress कह रही है कि सिटिंग जो एमपी हैं वो छोड़ के आ रहे हैं, लेकिन फिर भी पूरे देश में चेहरा bjp के पास नरेंद्र मोदी का है, लेकिन congress कह रही है कि हमारा गठबंधन ही हमारा चेहरा है। क्या ये असरदार रणनीति है?
देखिए अपर्णा जी, congress गठबंधन, जी आपको मेरी आवाज आ रही है?
आलोक जी। जी।
मेरा ये कहना है कि congress का गठबंधन क्या गठबंधन है? जो ये गठबंधन शुरू हुआ था अट्ठाईस दलों का, आज ये कहां पे आके खड़ा हो गया है?
या ये सब
इसमें कितने दल हैं इनको खुद भी नहीं मालूम, और जो दल हैं भी वो भी अपना अपना अलग अलग राप अलाप रहे हैं, चाहे वो वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी हो या पंजाब में मान हो या लालू यादव में भी मात्र सत्रह सीट देकर देकर एक तरीके से छत्रप लीडर बना दिया वहां भी इनको समाजवादी पार्टी ने।
हम्म।
बात सुन
अन्य जगहों पर इनका कोई गठबंधन दिखाई नहीं दे रहा। और उसके मुकाबले भारतीय जनता पार्टी पिछले छह महीने साल भर से पूरी तैयारी में है।
बात सुनिए पहले मेरी आप। हेलो,
उसने अपने दो सौ पैंसठ कैंडिडेट अनाउंस कर दिए, इन्होंने अभी तक बिरासी कैंडिडेट ही अनाउंस किए हैं। तो हर तरीके से जो तैयारी एक होनी चाहिए लोकसभा चुनाव के मद्देनजर, उसमें भारतीय जनता पार्टी इनसे मीलों आगे है।
हम्म
उसके पास काम कर काम का एक जो उसने कल्याणकारी काम किए हैं उसकी एक पूरी लंबी लिस्ट है, जो लोगों को रिलीफ पहुंचाने का काम किया है, जो लोगों को राहत देने का काम किया है। तो सही मायने में मैं तो इसलिए चिंतित हूं कि लोकतंत्र में एक मजबूत विपक्ष भी होना बहुत जरूरी है, अन्यथा लोकतंत्र बेलगाम हो जाता है।
ठीक है जितेंद्र जी,
वो मुझे नहीं नजर आ रहा है कि कहीं से एक मजबूत।
ठीक है सर, समझ गए आपके बात। देखिए ये बात है कि bjp के पास रिसोर्सेज भी है, bjp के पास इस समय चेहरा भी है, लेकिन जब आपके विपक्षी गठबंधन का आगाज हुआ था तो उस वक्त एक उम्मीद जगी थी कि शायद विपक्ष एक कड़ी टक्कर दे पाएगा इस चुनाव में, लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता चला गया गठबंधन छोटा होता चला गया। लेकिन गठबंधन की ताकत को लेकर भी अब सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अलग अलग जगह पर मतभेद तो आप लोगों के बने ही हुए हैं।
देखिए अपर्णा जी, एक बनाम एक की लड़ाई करने के लिए हम पूरी तरह से तैयार थे, अभी भी तैयार है। गठबंधन की हमारी बातें हो रही हैं। एक चीज आलोक जी को शायद याद नहीं होगा कि सारी तैयारी के बाद इंदिरा जी चुनाव हार गई थी अपने क्षेत्र से। चुनाव में मुद्दे काम करते हैं और भारतीय जनता पार्टी किस मुद्दे को चुनाव में लेकर जाएगी मेरी समझ में नहीं आ रहा है। इन्होंने महंगाई पे जो बात की थी उसका जवाब है इनके पास। बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। दो करोड़ लोगों को रोजगार देने की बात की थी, इस पे भी तो जवाब होगा। और मुद्दे कितने चाहिए सरकार के खिलाफ? इस सरकार ने तो देशद्रोह का काम किया है, इस सरकार ने पाकिस्तान से चंदा मांगने का काम किया है, इस सरकार ने विदेशी ताकतों का चंदे का धंधा किया है। इसके बाद भी आप कहें कि विपक्ष के पास मुद्दे नहीं है। अरे जो गृहिणी अपने मसाले और रसोई गैस से परेशान है, उसको लेके विपक्ष को कुछ कहने की जरूरत है? विपक्ष कहता है तो डेढ़ सौ सांसदों को सदन से बाहर फेंक दिया जाता है, सड़क पर प्रदर्शन करता है तो
जितेंद्र जी, लेकिन नहीं, महंगाई बड़ा मुद्दा है, महंगाई का असर आप पर भी पड़ता है, हम पर भी पड़ता है, आम जनता पर भी पड़ता है। लेकिन जरा बता दीजिए कहां उतर रहे हैं आपके नेता महंगाई को लेकर सड़कों पर? एक आध प्रदर्शन को छोड़ दिया जाए तो बड़े व्यापक स्तर पर।
देख, मैं मैंने आपको,
अरे मैं कह रही हूं महंगाई का असर महिलाओं पर पड़ता है ना, तो कहां है आपकी congress, महिला congress की नेता?
अरे मैं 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 आप अपर्णा जी, मैं आपको बता रहा हूं कि महंगाई की बात नहीं है, नौजवान पे बेरोजगारी का असर पड़ता है, दो करोड़ लोगों को रोजगार देने का असर नौजवान पे पड़ता है, साढ़े सात सौ किसानों की आत्महत्या की और शहीद हुए, ये किसानों पर पड़ता है। किस मुद्दे पर बात करेगी ये सरकार? अभी आपने बताया था थोड़ी देर पहले कि चावल पीले अक्षत बांट दिया आपकी कॉलोनी में, आपकी माँ के घर में जाके पीले अक्षत दे आए। पीले अक्षत देने से चुनाव नहीं होता है।
नहीं, मैं ये कह रही थी कि चाहे कोई भी मुद्दा हो, मेरा मतलब ये था कि भाई अगर राम मंदिर का भी मुद्दा है तो उसको लेकर भी किस तरह से कार्यकर्ता, चाहे शहर हो चाहे ग्रामीण अंचल हो, हर जगह काम करते दिख रहे हैं, उसकी बात थी, कार्यकर्ताओं के सक्रिय रहने की बात थी।
चुनाव में आपको बताना पड़ेगा कि आपने निश्चित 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 मैं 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 वही मैं वही बता रहा हूं कि अब क्या कहेंगे कि महंगाई क्यों बढ़ रही है। हमने वादा किया था महंगाई कम करेंगे, हमने कहा था पैंतीस चालीस रुपए में पेट्रोल बेचेंगे, क्या लेके जाएंगे, किस घर में जाएंगे कि साहब वो जो पुलवामा का हमला हुआ उसके बाद में आप पाकिस्तान से जो कंपनी है उससे आप चंदा ले लेते हैं, इसके अलावा आप चाइना की जो शेल कंपनियां उनसे चंदा ले लेते हैं। किसका जवाब है? ये बताएंगे कि महिलाओं पर अत्याचार हो रहे या आदिवासियों पर पेशाब कांड बताएंगे, या मणिपुर में
ठीक है गुलरेज जी, जवाब दीजिए।
जवाब बनाएंगे, मैं सब मैं सब चीजों का जवाब, थोड़ा खामोश हो जाओ भाई साहब,
महिलाओं को नंगा नचाया जा रहा है वो बताएंगे? किस मुद्दे को लेके जाएंगे? पीले अक्षत बांटने का काम खत्म हो गया, अब तो विकास का जवाब पूछ रही जनता और उसको जवाब देना पड़ेगा।
ठीक है, अभी ये स्टूडियो में है, खामोश मैं जवाब दूंगा सब चीजों का, इनको खामोश करो।
देखिए, इन्होंने जितनी बातें की ना, मैं सबका जवाब देने में सक्षम हूँ। इन्होंने बात की, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, हमने बिल्कुल नारा लगाया था, वो करके दिखाया। आपके अनर्थशास्त्री प्रधानमंत्री के कालखंड में चौदह परसेंट तेरह परसेंट तक के महंगाई की दर जाती थी, जिसको हमने कैप कर दिया छह परसेंट के ऊपर कानून बनाकर। एवरेज में चार और पांच परसेंट से ज्यादा महंगाई की दर हिंदुस्तान में आज के समय नहीं है। हमारी जो जी डी पी की स्थिति थी, कुल जी डी पी हमारी थी टू ट्रिलियन डॉलर की हिंदुस्तान की हुआ करती थी, आज कितनी है?
गुलरेज जी, इस समय देश में महंगाई नहीं है क्या? आप बताइए, नौजवान परेशान नहीं है क्या?
पौने चार ट्रिलियन यूएस डॉलर की जी डी पी है। ग्यारह नंबर की हमारी अर्थव्यवस्था हुआ करती थी दुनिया में, आज पांचवें नंबर का स्थान है हमारा अर्थव्यवस्था में। हम एक कोई भी हथियार मैन्युफैक्चर कर नहीं पा रहे थे, आज हम एक्सपोर्ट करने की श्रेणी वाले दोस्त देशों में आ गए, ये हमने करके दिखाया है। हमने करोड़ों लोगों को घर दिए हैं। माइक्रो फाइनेंसिंग मुद्रा योजना के तहत हमने चालीस करोड़ से ज्यादा युवाओं को लोन वितरित किए हैं, जिनसे उन्होंने रोजगार चालू किया है। तो हर सेक्टर को आप sector by sector sector by sector खोल के देखिए, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का सेक्टर हो, चाहे कनेक्टिविटी का सेक्टर हो, चाहे रेलवेज का सेक्टर हो, हमने हर किसी में फ्लाइंग कलर से नाम मार्क्स अर्जित किए और देश देख रहा है देश को किस तरह संपन्न बना रहे हैं, किस प्रकार से शक्तिशाली बना रहे हैं, दुनिया में हमारा लोहा माना जा रहा है। हम इन सब चीजों को बतौर रिपोर्ट कार्ड लेके जा रहे हैं भाई साहब, ऐसे नहीं जा रहे आपकी तरह मुंह उठाकर।
जी दिनेश जी, एक वक्त वो था जब प्याज की कीमत बढ़ती थी, सरकारें गिर जाया करती थी। एक वक्त ये भी है जब महंगाई है, महंगाई का असर हर किसी पर पड़ रहा है, महंगाई को मुद्दा भी बनाया जा रहा है, लेकिन फिर भी वो व्यापक असर हर स्तर पर नजर नहीं आ रहा उसके उसके खिलाफ आवाज उठाने को लेकर। क्या वजह मान रहे हैं आप?
नहीं, उसकी जो वजह है वो केवल आप यदि उसको चैनलाइज नहीं करेंगे आक्रोश को, लोगों की नाराजगी को। आप देखिए दो हज़ार चौदह का जो इलेक्शन था उसमें आम आदमी पार्टी की उत्पत्ति हुई, एक मुद्दा था, लोगों का आक्रोश था, चाहे भ्रष्टाचार हो चाहे महंगाई हो, सारे मुद्दे एक साथ हुए, वहाँ लोगों ने अपनी आवाज़ उठाई। तो जब तक आप लोगों की आवाज़ नहीं बनेंगे, उसको सपोर्ट नहीं देंगे, तब तक लोगों के मन में विपक्ष के प्रति भी तो भरोसा होना चाहिए ना कि ये वो उनके साथ खड़े हुए हैं। तो जब लोगों को भरोसा ही नहीं है कि उनकी आवाज़ आप उठाएंगे, क्योंकि आप देखिए ना राहुल गांधी के मुद्दे क्या होते हैं। राहुल गांधी जिन अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर बात करते हैं, या जो आप इकोनॉमी को भी ले लीजिए, देश की इकोनॉमी की आप यदि बात करेंगे, आम आदमी को कितना समझ में आता है? क्या एक मजदूर को समझ में आता है कि पांचवें नंबर की इकोनॉमी में क्या चेंज आ जाता है, किस तरह का परिवर्तन आ जाता है? आम आदमी जो महसूस करता है, यदि आप उसकी आवाज़ राजनीतिक दल नहीं बनेंगे तो उसके अंदर गुस्सा आएगा। आप मध्य प्रदेश में देखिए चालीस परसेंट वोट मिला congress पार्टी को, सारे के बावजूद bjp ने बहुत मेहनत की थी, तो चालीस परसेंट वोट कैसे मिल गया? तो कहीं ना कहीं नाराजगी थी ना भारतीय जनता पार्टी को लेकर, तब तो चालीस परसेंट वोट मिला है। तो लोगों की जो नाराजगी है, भले ही विपक्ष कुछ नहीं कर रहा है, वो अपना पोलिंग स्टेशन पर कर रहा है, विपक्ष सरकार नहीं बनाया बना पाया, ये उसकी रणनीति कमजोरी है।
तो बहुत सारे मुद्दे होते हैं जो पोलिंग स्टेशन पर जाकर जनता अपने मुद्दों का को लेकर एक वोट करती है और उसी का जब परिणाम सामने आता है तब पता लगता है कि किस राज्य में क्या मुद्दा चला।
जी ठीक, जितेंद्र वर्मा जी, मुद्दा है, मुद्दा असरदार भी है, लेकिन विपक्ष उस मुद्दे को लेकर मुखर सड़क पर नजर नहीं आ रहा। सुना होगा आपने दिनेश जी को।
देश की जनता इनके खिलाफ अब मुखर हो गई है। हाँ, जब खबरों में नहीं आए तो अलग बात है, नहीं तो देश के किसान तो पूरे देश में अलग अलग आंदोलन कर रहे हैं। और सेक्टर वार की भाई साहब बात कर रहे थे, सेक्टर वार बात करें तो दस साल में भाजपा की सरकार में एन सी आर बी का डाटा है कि एक लाख से ज्यादा किसानों ने किसानों ने आत्महत्या की है। तो ये सोच लीजिए, ये भाजपा के लिए, देश के लिए शर्म की बात है कि किसानों को स्वयं का हितैषी कहते हैं और इन्हीं की सरकार में दस साल में एक लाख से ज्यादा किसानों ने आत्महत्या कर लिया। ये किसानों को मुआवजा देने की बात कर रहे थे, जिन सात सौ किसानों की मौत बॉर्डर पे हो गई थी आंदोलन के दौरान। ये पूरे ये पूरे दो साल किसान कानून के फायदे समझाते रहे। अंततः जब इनको लगा किसान कानून से कोई फायदा नहीं, देश के किसानों का नुकसान है, देश के किसानों ने आंदोलन वापस नहीं लिया, तो फिर उन्होंने शर्म खा के वो किसान वापस किसान कानून वापस ले लिए। लेकिन सात सौ किसानों की इन्होंने बलि लेने के बाद वो किसान कानून वापस किए। फिर उन किसानों पर केस दर्ज हुए थे, वो वापस नहीं हुए, उनको मुआवजा नहीं दिया गया। एम एस पी दस साल से इन्होंने नहीं दिया, तो किसी मुद्दे पर खरे नहीं उतरे। रोजगार के मामले में आप देख लीजिए, पूरे पचास साल की देश में सबसे बड़ी बेरोजगारी है, ये हमारा नहीं एन एस एस ओ का डाटा है। कहाँ पर इन्होंने कौन सा रोजगार नौकरी दे दिया? झूठ पे झूठ बोलते गए। अग्निवीर में बच्चे आत्महत्या कर रहे हैं, चार साल में वहां बच्चा शहीद हो जा रहा है, उसके परिवार को कोई सुख सुविधा जैसी सेना के जवानों की मिलती वैसी नहीं मिलती, उनको उस तरह से सम्मान भी उनके शरीर को नहीं मिलता।
ठीक है, तो इन सब मुद्दों को लेकर आप सड़क पर उतरने की बात कर रहे हैं।
तो क्या कर पाएंगे?
यहाँ पर ये बता दीजिए कि bjp तो उनतीस की उनतीस कह रही है।
देश की जनता मैडम सड़कों पे आ गई है, मैडम देश की जनता सड़कों पर आ गई है।
ठीक है सर, क्योंकि आखिरी का एक मिनट बचा है मेरे पास, नंबर मेरे को चाहिए, दावे तो हर कोई कर रहा है। उनतीस की उनतीस सीटें। जितेंद्र जी, मिश्रा जी, आपसे सवाल है मेरा, congress का आत्मविश्वास
जी।
आज आज से
क्या कह रहा है? नंबर दीजिएगा।
अपर्णा जी अपर्णा जी ये उनतीस की उनतीस सीटों की बात तो सतहत्तर से करते चले आ रहे हैं। ये तो लोकसभा में दो हुआ करते थे, वो याद नहीं है इन्हें। आज अगर धर्म के नाम पर राजनीति करके कुछ जोट जुगाड़ लिए आपने तो ये विकास से मुंह नहीं मोड़ सकते।
नहीं नहीं सर, नंबर दीजिए, नंबर। ठीक है, वो समझ गई मैं।
विकास का जवाब देना पड़ेगा।
congress का नंबर क्या रहेगा?
आपने कहा नोटबंदी इस देश के लिए दस में से दस दस में से दस नंबर हम हमारी तैयारी को दे रहे हैं।
अरे उनतीस सीटों में से कितना सर?
मंडल सेक्टर से लेकर पन्ना प्रभारी तक तीस सीटों में से बीस सीटें congress जीतने जा रही है, क्योंकि हमारी तैयारी है। आपने भी देखा जो अभी सूची आई है उसमें आप बता दीजिए एक भी कैंडिडेट आपको कमजोर समझ में आता है।
ठीक है जी, समय इतना ही था मेरे पास। गुलरेज जी आखिर में एक संक्षेप में बहुत।
मुद्दे हमारे मुद्दे हमारे पास हैं जिनको लेके हम लड़ाई लड़ेंगे और सारे मुद्दे
जी ठीक है गुलरेज जी,
देखिए हम तो देखिए अपर्णा, हम तो उनतीस में से उनतीस सीटें जीत रहे हैं, हर बूथ पर तीन सौ सत्तर वोट बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं और ये लोग हर
जनता के मुद्दे हैं, उससे जनता प्रभावित हुई है। निश्चित तौर पर इस बार सवाल पूछेगी।
ठीक है सर, ठीक है, बहुत धन्यवाद आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए।
बूथ उसका सब कर रहे हैं।
तो आज चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है और हर कोई अपने अपने दावे कर रहा है, लेकिन दावों की हकीकत जनता समझ रही है, देख भी रही है और बखूबी भांप भी रही है और अपना फैसला सुना देगी, जो चार जून को नतीजे सबके सामने होंगे। महाडिबेट में इतना ही, खबरों के लिए बने रहिए।
We'll do it in seven phases. Come on the day of voting. छुट्टी मनाने ना जाएं।